भारत मंदिरों का देश भी है। यहाँ पर कई प्राचीन और चमत्कारिक मंदिर है, जिनमें मध्य प्रदेश का चौसठ योगिनी मंदिर भी उनमें से एक है। वैसे भारत में चार चौसठ योगिनी मंदिर है, ओडिशा में दो मंदिर है और मध्य प्रदेश में दो है। लेकिन मध्य प्रदेश के मुरैना में स्थित चौसठ योगिनी मंदिर सबसे प्राचीन और रहस्यमयी है। भारत के सभी चौसठ योगिनी मंदिरों में यह इकलौता मंदिर है, जो अभी तक सही सलामत है। मुरैना में स्थित यह मंदिर तंत्र मंत्र के लिए दुनिया भर में जाना जाता था। इस रहस्यमयी मंदिर को तांत्रिक यूनिवर्सिटी भी कहते थे। यहाँ पर दुनिया भर से लाखों तांत्रिक तंत्र मंत्र सीखने के लिए आते थे। मुरैना के चौसठ योगिनी मंदिर का निर्माण नवीं और बारहवीं शताब्दी के बीच कलचुरी चंदेल और प्रतिहार राजवंशों के शासनकाल में हुआ था। यह मंदिर एक पहाड़ी पर 100 फीट ऊंचाई पर बनाया गया है। ये अपने गोलाकार आकार और खुली हवा वाले डिजाइन की विशेषता के लिए जाना जाता है। इसके साथ ही इसमें चौंसठ कमरे हैं, जिन चौंसठ कमरों में शिवलिंग की स्थापना की गई है। इस मंदिर तक पहुंचने के लिए 200 सीढ़ियां चढ़नी पड़ती है। मंदिर के बीच में एक खुले मंडप का निर्माण किया गया है, जिसमें एक विशाल शिवलिंग स्थापित है। बताया जाता है कि यह मंदिर 700 साल पुराना है। इस मंदिर के बारे में इतिहासकार बताते हैं कि चारों मंदिरों में से यह सबसे पुराना है। इसे लोग इकहत्तर महादेव मंदिर के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पहले चौंसठ मूर्तियां हुआ करती थी, जिनका दर्शन करने के लिए लोग दूर दूर से आते थे। ऐसा कहा जाता है, योगिनियों बेहद शक्तिशाली होती है, उनकी पूजा से तंत्र मंत्र में सिद्धि प्राप्त होती है।